नमस्कार दोस्तों, Him Educator में आपका स्वागत है। आज हम HPNT के कुछ previous year question पे क्वेश्चंस को लेंगे और चलिए डिस्कस करते हैं। और दोस्तों ये आपके आने वाले एग्ज़ाम में काफ़ी हेल्पफुल हो सकते हैं, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और भी अगर वीडियो में किसी भी प्रकार का डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 53, मूल अधिकारों के अनुच्छेद 21 के अंतर्गत शिक्षा का अधिकार किस संवैधानिक संशोधन के द्वारा सम्मिलित किया गया है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए एटी सिक्स्थ। फोर, जब कोई अधिकारी अपना कर्तव्य नहीं निभाता है तो उच्च न्यायालय अथवा सर्वोच्च न्यायालय कौन सी रिट जारी करता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी परमादेश। और आपको ये भी याद रखना है रिट्स कितनी होती है, 5 टाइप की होती है। और जो सुप्रीम कोर्ट होता है आर्टिकल 32 के तहत जो है रिट्स जारी करता है। और बाकी अगर हाई कोर्ट की बात करें तो हाई कोर्ट का जो, अ, एरिया रिट्स के मामले में है वो काफ़ी सुप्रीम कोर्ट से काफ़ी वाइड है। तो इसमें ब्रन जो है प्रतिषेध है, प्रतिषेध का मतलब रोक लगाना। और चलिए next question, question number 55, काम रोको प्रस्ताव का उद्देश्य क्या होता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, एक आवश्यक जनहित मामले पर सदन का ध्यान आकर्षित करना। क्वेश्चन नंबर 56, भारतीय संसद की कौन सी कमेटी महालेखा परीक्षक की रिपोर्ट का सर्वेक्षण करती है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, सार्वजनिक लेखा समिति, पब्लिक अकाउंट कमेटी। और पब्लिक अकाउंट कमेटी से आपको इम्पोर्टेंट याद रखना है, इसमें जो है लोकसभा से जो है, अ, 15 मेंबर होते हैं और राज्यसभा से इसमें 7 मेंबर होते हैं। इसमें कितने टोटल मेंबर हो गए? टोटल 22 मेंबर इसमें होते हैं। तो ये आपको याद रखना है। बाकी अगर एस्टिमेट कमेटी की बात करें, हम आकलन समिति की बात करें तो इसमें जो है टोटल जो है इसमें 30 मेंबर होते हैं और 30 के 30 जो मेंबर है ये सभी लोकसभा के होते हैं। क्वेश्चन नंबर 57, भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में के लिए निर-, निर्मित निर्वाचक मंडल में कौन होते हैं? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य तथा राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्य। इसमें इम्पोर्टेंट ये है कि आपको याद रखना है जो इलेक्टेड मेंबर होते हैं वही इसमें भाग लेते हैं।
जो इसमें इलेक्टेड मेंबर होते हैं वो इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, जो नॉमिनेटेड होते हैं, नॉमिनेटेड मेंबर इसमें जो राज्यसभा में बारह मेंबर जो है नॉमिनेट किए जाते हैं, लोकसभा में जो है राज्यसभा के बारह हो गए, लोकसभा के दो मेंबर होते हैं। इसी तरह आप देख सकते हैं जो राज्य की विधान परिषदें हैं वहाँ पे भी मेंबर जो है नॉमिनेटेड किए जाते हैं तो वो इस इलेक्शन में पार्टिसिपेट नहीं किए करते हैं, तो ये आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट, न्यायिक पुनर्समीक्षा से क्या अभिप्राय है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, आपने काफ़ी बार ये क्वेश्चन पढ़ा भी होगा। कानूनों को घोषित करने जो संविधान का प्रतिवाद उल्लंघन करते हैं, जैसे बातिल या शून्य करने का अधिकार। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन, उन्नीस सौ उनासठ में भारत में पंचायती राज स्थापित करने वाले प्रथम दो राज्य कौन से थे? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, राजस्थान एवं आंध्र प्रदेश। आप भारत में जो पंचायती राज के संस्थापक माने जाते थे तो वो कौन थे? वो लॉर्ड रिपन थे। और जो पंचायती राज व्यवस्था सबसे पहले स्थापित की गई थी, तीन स्तरीय तीन स्तरीय थी, तो इसकी रिकमेंडेशन सबसे पहले किसने की थी? इसकी बलवंत राय मेहता समिति ने इसकी जो है रिकमेंडेशन की थी। और जो है इसको संवैधानिक दर्जा किया गया था, तो इसको संवैधानिक दर्जा किसकी? एल एम एल एम सिंघवी समिति के द्वारा जो है इसको उनकी रिकमेंडेशन के ऊपर जो है इसको संवैधानिक दर्जा दिया गया था। और इसमें इम्पोर्टेंट है आपको पंचायती राज से तिहत्तरवा संवैधानिक संशोधन आपको इसमें याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की संवैधानिक परिस्थिति के अनुरूप कौन सा संशोधन है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, एक सौ तेईसवा संवैधानिक संशोधन। तो दोस्तों आपको यहाँ पे याद रखना है, दो चीज़ें आपको याद रखनी है, एक संवैधानिक संशोधन होता है, एक जो है एक संशोधन अधिनियम होता है। तो एक संशोधन बिल होता है और एक अधिनियम होता है। तो संशोधन जब बिल कब बनता है, जब एक विधेयक विधेयक या बिल जिसे कहा जाता है, जब कोई ड्राफ्ट होता है, कोई नियम बनता है, कोई कानून बनता है, तो वो सबसे पहले जो है राज्यसभा और फिर राज्यसभा और लोकसभा में किसी भी सदन में पेश होता है। तो एक प्रक्रिया के तहत उसके बाद वो पास होता है, उसके बाद जो है राष्ट्रपति के सिग्नेचर के बाद जो है, हस्ताक्षर के बाद जो है कानून बनता है, उसी अधिनियम का उसके बाद उसके अधिनियम का नाम दिया जाता है, यानी एक्ट बनता है। उसके बाद जब पार्लियामेंट और पूरे प्रोसीजर के बाद उसे एक्ट कहा जाता है, पहले बिल था। तो ये कौन सा है? संशोधन विधेयक एक सौ तेईसवा है। और अगर इसका जो अधिनियम देखेंगे आप, एक सौ दो अधिनियम अधिनियम है, एक सौ दोवा अधिनियम है, तो ये आपको याद रखना है। Question number sixty one, blotting paper स्याही सोखता के द्वारा स्याही सोखना में निहित है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, घटना का केशिका कार्य एक्शन। ये आपने पढ़ा भी होगा, जैसे कैपिलरी एक्शन होता है तो उसी का एक उदाहरण है ये, ये वही क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू, जब हम एक वस्तु को देखते हैं तो रेटिने पर बनने वाली इमेज छवि होती है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, वास्तविक तथा उल्टी। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री, निम्न में से कौन सा सिद्धांत ऑप्टिकल फाइबर से जुड़ा हुआ है? तो इसमें इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, अपवर्तन तथा कुल आंतरिक परावर्तन या टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर, वे तत्व जिनकी द्रव्यमान संख्या समान होती है परंतु अणु भिन्न भिन्न होते हैं कहलाते हैं, तो इसका राइट आंसर होगा option C, isobar. Question number sixty five, निम्न में से कौन सी धातुएँ फ्यूज तार में प्रयुक्त होती हैं? तो ये क्वेश्चन काफ़ी बार रिपीटेड क्वेश्चन है, तो ये आपने काफ़ी टाइम पढ़ा भी होगा, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, टिन एवं सीसा लेड की मिश्र मिश्र धातु होती है। तो दोस्तों ये थे कुछ क्वेश्चन हमने प्रीवियस ईयर से उठाए थे। तो मेंस जो 2018 में जो मेंस हुआ था वहाँ से हमने क्वेश्चन लिया है। इसमें कुछ और क्वेश्चन बचे हैं, वो हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, क्योंकि एक ही वीडियो में सारे क्वेश्चन करने से जो है वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती है, तो इस करके हम थोड़ा-थोड़ा करते हैं, जो एक्स्ट्रा नॉलेज जो इसमें होती है वो भी हम बताने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि इससे हमें मोटिवेशन मिलती है वीडियो बनाने की। और वीडियो में किसी भी प्रकार का डाउट है तो डाउट कमेंट कीजिए, और वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।